हेलो भाई लोग, I hope you all are doing well and स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Mohh4all में। और Kalki 2898 AD का most awaited awesome trailer release हो चुका है, जिसमें भर भर कर क्वालिटी एलिमेंट्स थे, जैसे कि इसके विजुअल्स। लेकिन इस video में करेंगे trailer का breakdown by discovering 35 hidden detail जो आपने मिस कर दी थी। सबसे पहले trailer की स्टार्टिंग होती है और हमें बताया जाता है कि काशी, जो धरती की पहली सिटी थी, आज 2898 AD तक धरती की आखिरी सिटी बन चुकी है, जिसका मतलब कि अर्थ पर जितने भी स्टेट्स एंड कंट्रीज थी वो सब तबाह हो चुके हैं। और इसी फ्रेम में बाहर के लोगों को काशी में आते हुए दिखाया है, जो ये बताता है कि जो लोग जिंदा है वो सब धरती के अलग अलग कोने से काशी आ रहे हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि ये इकलौती जगह है जहां पर जीना मुमकिन है और जीने के लिए कुछ साधन बचे हुए हैं, जिसके बहुत सारे रीजंस में से एक रीजन Complex भी है, जो समय समय पर इनको खाना पानी भीख में देता हो ताकि ये लोग इन्हें अपना भगवान माने और अपनी बेटियों को Complex को दान दे दे। क्यों, वो आगे बताता हूँ। और ये खाना पानी दान करने वाला कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी मैडमैक्स में देख चुके हैं। लेकिन काशी के अलावा एक सिटी और है जो अभी मौजूद है एंड काशी से ज्यादा अच्छी कंडीशन में है। अब वो कौन सी सिटी है उस पर थोड़ी देर में बात करेंगे, क्योंकि इसी सीन में हमें एक गोल्डन होलोग्राम दिखता है जो इस सदी में बहुत नॉर्मल बात है। एंड ये सीढ़ियां भी दिखती है जो गंगा घाट की है, लेकिन गंगा नदी के सूखने की वजह से ऐसी कुछ दिख रही है। इसके बाद वाले सीन में Complex की इन्वर्टेड ट्रायंगल वाली बिल्डिंग दिखाई जाती है, जिससे क्लियरली समझ आता है कि ये बिल्डिंग काइंड ऑफ स्पेसशिप का भी काम कर सकती है, जिसका रीजन सिंपल है कि अगर फ्यूचर में कभी धरती तबाह हो तो इन Complex वालों को यहाँ से भागने में आसानी हो। और इसका रीजन इसके जस्ट बाद बताया जाता है कि Complex में पानी है, क्योंकि इन्होंने पूरी दुनिया से सब कुछ छीन लिया है। अब तुम लोग पूछोगे कैसे, तो यहाँ इस वाले स्क्वायर से एक रेड बीम निकल रही है जो अर्थ में जा रही है, जिसका काम होगा अर्थ से पावर एक्सट्रैक्ट करके Complex की बिल्डिंग में ट्रांसफर करना। और जिस दिन अर्थ Complex को पावर प्रोवाइड करना बंद कर देगी, उस दिन ये लोग अर्थ से किसी और प्लेनेट पर चले जाएंगे। इन शॉर्ट, अर्थ पर इस डिस्टोपियन एरा लाने के जिम्मेदार भी Complex वाले हैं। लेकिन इस फ्रेम को देखो, क्या विजुअल्स है भाई। और जिस समय धरती पर लोगों के पास पीने का पानी नहीं है, एक एक बूंद के लिए तड़प रहे हैं, उस समय इनके पास पानी के झरने बह रहे हैं। और ये जाइंट रोबोट जो इन्हें लिफ्ट कर रहा है लिफ्ट की तरह, जिसको अगर किसी के साथ एक्शन करते दिखा दिया तो सच बोल रहा हूँ अवेंजर्स फेल है इंडिया में। लेकिन इसके जस्ट बाद एक बहुत काम का सीन आता है, जहां ये बंदा बोलता है कि सुप्रीम यास्किन ही इकलौते भगवान है। तो भाई ये सुप्रीम यास्किन कौन है? क्या ये Kamal Hasan है? अगर Kamal Hasan सुप्रीम यास्किन है तो Kalki कौन है? तो अभी के लिए इस चीज को थोड़ा सस्पेंस रखा है, क्योंकि it is clear कि सुप्रीम यास्किन जो कोई भी है वो इस बंदे के ठीक पीछे है। तो I am pretty sure कि यही वो पॉइंट है जहां से मूवी में एक बड़ा ट्विस्ट आए, because we know कि ये मूवी सात आठ पार्ट्स में आएगी, तो कमल सर का कैरेक्टर इस पार्ट में बस इंट्रोड्यूस ही कराया जाएगा। पर इसके जस्ट बाद वाले शॉट में राया को भागते हुए इस रेत में धंसे मंदिर की तरफ जाते हुए दिखाते हैं, जो नो डाउट की वही मंदिर है जिसमें Ashwatthama इस वक्त ध्यान मुद्रा में है। और Ashwatthama यहाँ से क्लियर कर देते हैं कि उन्हें बाकी दुनिया से कुछ लेना देना नहीं, उनका बस एक ही मोटो है, Kalki को बचाना। In short, no if no but, only Kalki. लेकिन इसके जस्ट बाद Ashwatthama को उनकी मणि के साथ दिखाया जाता है और डायलॉग आता है कि ये 6000 साल पहले आखिरी बार देखा था। तो सबसे पहले तो ये वाला डायलॉग बोला है इन्होंने, जो शायद सात Chiranjeevi में से कोई एक है और 6000 साल से धरती पर ही है। लेकिन अब इन्होंने क्या देखा वो तो पता नहीं, लेकिन इन्होंने किसी का हाथ पकड़ा हुआ है, तो हो सकता है ये डायलॉग डायरेक्ट लिंक हो Kalki या Deepika से। लेकिन अगर तुम्हें पता हो कि ये कौन है तो कमेंट करके जरूर बताना। इसके बाद ये बंदा बोलता है कि वो शक्ति वापस आ गई है, जिसका मतलब कि ये जिस भी शक्ति की बात कर रहे हैं उसका सामना इनसे पहले भी हो चुका है। एंड जितना मुझे लगता है यहाँ पर बात हो रही है Ashwatthama की, जिन्होंने अपनी मणि धारण कर ली है और यहाँ पर इन रीडर्स को मारते हुए स्पॉट हो चुके हैं, जिस वजह से ये लोग इन्हें पहचान जाएंगे कि ये तो वही शक्ति है जो पहली बार तब सामने आए होंगे जब इन्हें इनकी मणि वापस मिली हो, और तभी Ashwatthama एंड Complex वालों का आमना सामना हुआ होगा। इसके बाद वो सीन आता है जो इस पूरी मूवी का क्लियर कट आइडिया दे जाता है कि इस मूवी में क्या होगा। हमें दिखाई जाती है Deepika Padukone जो अभी pregnant है और इसकी गर्भ में जो बच्चा है वो एक भगवान है। कौन सा भगवान है ये चीज किसी भी तरह से कंफर्म नहीं हुई है, क्योंकि Kalki महायुद्ध में भगवान Kalki अकेले नहीं होंगे, इनके साथ इनके तीन भाई भी होंगे और साथ ही में और भी भगवान के अवतार प्रकट हो सकते हैं। अब वो कौन कौन से होंगे और उनका जन्म होगा या वो डायरेक्ट आएंगे वो तुम गूगल कर लेना, लेकिन अभी के लिए चांसेस are there कि ये Kalki भगवान हो भी सकते हैं और नहीं भी, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये trailer जितना एक्सप्लोसिव लग रहा है उतना सच में है। लेकिन इसके बाद वाले सीन में Ashwatthama जब Deepika से मिलते हैं तब वो इसे आश्वासन देते हैं कि इसकी कोख में एक भगवान है और इस बच्चे की और Deepika की प्रोटेक्शन करेंगे Ashwatthama खुद। जिसके बाद Ashwatthama Complex के रीडर्स को धोते हुए दिखते हैं जो Deepika को पकड़ने आए होंगे जब इसे उस खास जगह ले जाया जा रहा होगा, जिसके बारे में जल्दी ही बात करेंगे। बाकी किसी और का तो पता नहीं, लेकिन ये सीन इस trailer का सबसे बेस्ट सीन था जो ऑलमोस्ट उल्टे रावण वाली वाइब दे रहा था। और यहाँ से ही धीरे धीरे Ashwatthama के साइज और उनकी पावर्स का अंदाजा होना चालू होता है। फिर आगे वाले सीन में भुज्जी Bhairva को एक न्यू बाउंटी की इन्फॉर्मेशन देती है। अब जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि Bhairva एक मैकेनिक होने के साथ साथ एक बाउंटी हंटर भी होने वाला है। और इस वाले सीन में भुज्जी Bhairva को एक न्यू बाउंटी का अलर्ट देती है, जिसकी पहली लाइन SUM 80 पढ़ते ही समझ आता है कि ये बाउंटी Deepika की है, क्योंकि आगे ये भी लिखा है कि she is 150 days pregnant और Complex ने इस पर 1 मिलियन यूनिट्स बाउंटी रखी है। और इस मैप से ये भी पता चलता है कि इस पूरी सैंड ड्यून वाली लोकेशन का नाम ऑफ सेक्टर है। जिसके बाद Bhairva भी Deepika पर लगी एक मिलियन बाउंटी के लिए यहाँ आएगा और फिर इसका सामना Ashwatthama से होगा, जो ऑलरेडी Complex की आधी सेना को सुला चुके हैं। लेकिन इसके बाद जो सीन आता है उससे क्लियर हो जाता है कि Ashwatthama Bhairva को यहाँ पीट पुटाकर Deepika को किसी सेफ जगह ले जाएंगे, जो मोस्ट प्रोबेबली Shambhala होगी। लेकिन कहीं ना कहीं Bhairva को उसकी पावर्स का अंदाजा है, क्योंकि यहाँ पर इसने इस मोटी चेन को एक हाथ से फेंक दिया, जो किसी नॉर्मल इंसान के बस का तो नहीं। लेकिन Bhairva शिवजी का अवतार है या नहीं वो trailer में कहीं पर भी नहीं बताया गया। और अगर Bhairva शिवजी का अवतार है भी तो भी मुझे नहीं लगता कि उसे हाल फिलहाल ये बात पता होगी। लेकिन तुम इस वाले सीन को नोटिस करोगे तो Ashwatthama ऑलमोस्ट सभी रीडर से लंबे हैं। इनका साइज और ताकत इतनी ज्यादा है कि इन्होंने बस एक पैर से बुज्जी बॉड को एक जगह रोक दिया, और ये कितने लंबे चौड़े होंगे वो इस वाले सीन से तुम्हें समझ आ ही गया होगा। अगर समझ नहीं आया तो भाई ये Ashwatthama है जो Bhairva को धक्का देते हुए दीवारों के पार लेकर जा रहे हैं, बेचारा Bhairva. लेकिन इसके जस्ट बाद एक वॉर का सीन आता है जो नो डाउट की Shambhala में ही होगी, क्योंकि अगर ये जगह Complex होती तो यहाँ के लोग साधु जैसे कपड़ों में ना होते। और इसके बाद वाले सीन में Complex की आर्मी Shambhala के इस इनविजिबल शील्ड को तोड़ते हुए दिखती है। अब Complex वाले यहाँ आए हैं Shambhala एंड Deepika की वजह से, क्योंकि धरती पर सारे रिसोर्सेज खत्म होने के बाद भी Shambhala वो सिटी होने वाली है जहां पर हर रिसोर्स अवेलेबल होगा, जैसे कि खाना, पानी और बाकी जरूरत की चीजें। और भगवान KALKI का जन्म भी यहीं पर होगा, जिस वजह से ये लोग यहाँ आए हैं, क्योंकि जैसा मैंने कहा Complex अर्थ से पावर एक्सट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन वो पावर एक दिन खत्म हो जाएगी। इसीलिए Kamal Hasan सर को Complex और खुद के लिए एक परमानेंट पावर सोर्स चाहिए जिसमें Shambhala की एनर्जी एक बड़ा रोल प्ले करे, और KALKI भगवान तो चाहिए ही ताकि ये और जी सके। कैसे, वो बताने से पहले इस स्कार के बारे में जानना जरूरी है। अब हो सकता है कि मैं कमल सर के कैरेक्टर के बारे में थोड़ा सा गलत साबित हूँ, क्योंकि अभी बस हमें इनका फेस ही दिखाया है, जिसे देखकर लग रहा है कि कमल सर का कैरेक्टर बहुत ज्यादा बूढ़ा हो चुका है और इस वक्त life support पर है। एंड ये जो रेड स्कार हमें दिख रहा है वो बस एक रेड वायर है जो इनके सर पर लगे एक life support का हो, जिसके जस्ट बीच में एक बैंडेज भी है जो ऑलमोस्ट इसकी स्किन से चिपक गई है। और इस life support का कॉन्सेप्ट हमने ड्यून में हरकोरेन के साथ भी देखा था, जिसकी पीठ पर life support के लिए वायर्स थे, जिसमें यह बताना तो अभी मुश्किल है कि कमल सर के कैरेक्टर की एज क्या है, लेकिन इतना कंफर्म है कि ये अब मरने वाला है और इसी वजह से इसे एक नया शरीर चाहिए जो होगा Deepika की कोख में पल रहा बच्चा। अब इसको आगे अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि trailer की बहुत डिटेल्स अभी बाकी हैं। जैसे कि इसके बाद इस वाले सीन में बारिश हो रही है, जो अगेन व्यू है Shambhala का, क्योंकि यहाँ Shambhala के सोल्जर्स भी हैं। अब जिस सदी में लोगों ने पीने का पानी ढंग से नहीं देखा, उस सदी में बारिश होना सिर्फ Shambhala में पॉसिबल है। लेकिन शायद ये बारिश अभी इसलिए हो रही है क्योंकि इस वक्त तक KALKI का जन्म हो चुका होगा। और इसके बाद हमें Deepika का कैरेक्टर बहुत सारी लाशों के बीच में से खड़ा होते हुए दिखता है, जो इसको एंड इसके बच्चे को बचाते हुए मारे गए हैं। जिसके बाद फाइनली कमल सर के कैरेक्टर को trailer में इंट्रोड्यूस कराया जाता है और ये भी बताया जाता है कि कमल सर का इस मूवी में एक केमियो से बड़ा रोल होगा। अब वो रोल कितने मिनट का होगा वो तो पता नहीं, बट यहाँ से कंफर्म होता है कि Bhairava के पैरों में लगे थ्रस्टर्स इसे उड़ने में मदद भी करते हैं, जो मैंने पहले एक video में बता भी दिया था। और ये ट्रिपल रोल वाला सीन अगर तुम्हें नहीं समझ आया तो बता दूं, Bhairava ने एक छोटे बच्चे से एक टैग चुराया था जिसकी मदद से ये खुद के होलोग्राम्स बना सकता है, जो चीज हमें बुज्जी Bhairava में बता दी गई थी। अगर नहीं देखा तो R I P to you. अब मैंने कहा था कि Complex वाले आम जनता से उनकी बेटियों के बदले उन्हें खाना पानी देते होंगे, तो हाँ यहाँ पर यही होगा, क्योंकि अगर तुम्हें KALKI ग्लिम्स का ये वाला सीन याद है तो उसमें Deepika जिस फैसिलिटी में थी वो Complex के अंदर है, जहां pregnant लड़कियों को रखा जाता है ताकि ये एक ऐसा बेबी प्रोड्यूस करे जो कमल सर के कैरेक्टर का नया शरीर बने। लेकिन Deepika यहाँ से भाग जाएगी और बाद में डिस्कवर करेगी कि इसकी कोख में कोई आम बच्चा नहीं, एक भगवान है, और इसी वजह से Complex को ये बच्चा चाहिए क्योंकि यही इतना केपेबल है जो कमल सर की एक new body बन सके। बाकी जब Deepika की बाउंटी अनाउंस होती है उसमें Deepika का नाम SUMAT आता है और गूगल के अकॉर्डिंग KALKI भगवान की माँ का नाम होने वाला है Sumati, तो ये SUMAT short form हो सकता है Sumati का। बाकी trailer में यही कैरेक्टर आता है जो KALKI ग्लिम्स के इस वाले सीन में था, और पीछे वही वाली सीम वैन भी है जिसमें Deepika को इस वक्त Shambhala लेकर जाया जा रहा है। एंड हमें बुज्जी Bhairava से ये पता भी है कि ये Shambhala के रिबेल ग्रुप के लीडर है, जो नो डाउट कि Deepika को लेकर Shambhala जा रहे होंगे, लेकिन उतने में ही रेडर्स इन पर अटैक कर देंगे और फिर इन्हें बाद में Ashwatthama बचाएंगे। अब last but not the least, वो डिटेल जिसको मैं ऑलमोस्ट मिस करने ही वाला था, क्योंकि हो सकता है ये जो बंदा है वो Deepika के हस्बैंड मतलब KALKI के फादर का रोल प्ले करे और शायद इसी ने Deepika की मदद करी हो Complex से निकलने में, ताकि ये लोग इसे Shambhala ले जा सके। बाकी I hope आपको video पसंद आया होगा, लेकिन अगर मैंने कोई डिटेल मिस कर दी हो तो कमेंट करके जरूर बताना। जल्दी ही मिलते हैं किसी और video में, only on Mohh4all.